हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप देख रहे हो आपका अपना चैनल Bullfitnessofficial. दोस्तों एक और अच्छी वीडियो लेके आप लोगों के सामने आया हूं। दोस्तों आज बात करेंगे Kale channe के बारे में। Kala channa आपके घर में भी मिल जाएगा, आसपास की किसी दुकान पे भी मिल जाएगा। और Kale channe के बारे में आपने बहुत सुना होगा, बहुत यूट्यूब पे वीडियोस भी देखी होंगी। बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो डॉक्टर बन जाते हैं, Kale channe से कैंसर ठीक हो जाएगा, Kale channe से गोरे हो जाओगे, Kale channe से बाल लंबे हो जाएगा, Kale channe से ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, फलाना फलाना, पता नहीं कितनी बातें। तो आज मैं जो बताऊंगा ना Kale channe के बारे में, वो रियल बताऊंगा, अपना एक्सपीरियंस बिल्कुल जो एकदम रियल फैक्ट शेयर करूंगा कि Kala channa खाने से एक्चुअली होता क्या है। और आप लोगों को ये चीज़ बात हिट कर जाएगी खुद भी कि हाँ भाई, भाई ने एकदम रियल बात बोली कि Kale channe के यही बेनिफिट्स होते हैं और ये नुकसान भी होते हैं। तो वही चीज़ें हम बात करेंगे। और ये चीज़ें अगर आपको फील हो जाए अंदर से कि भाई ने एकदम रियल बात बोली है, एकदम सही चीज़ें बताई हैं, तो वीडियो पे कमेंट करके बता देना। बहुत मेहनत लगती है भाई वीडियो बनाने में, तो अपने भाई का थोड़ा मोटिवेशन बढ़ा देना। बाकी देखो टी शर्ट कैसी लग रही है, क्योंकि ये टी शर्ट, ऐसी टी शर्ट ना बहुत लोगों के अलग अलग रिव्यू होते हैं। कुछ लोगों को लगेगा कि हैंकी फैंकी टी शर्ट पहनी हुई है, कुछ लोगों को लगेगा कि पता नहीं क्या डरावनी सी टी शर्ट है, पर मुझे इस टी, ऐसी ऐसी टी शर्ट से ऐसा लगता है कि कोई मेरी तरफ देख रहा है और मुझे नोटिस कर रहा है, मुझे तो मुझे थोड़ा मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है, एनर्जी बढ़ती है मुझे मेरी ऐसी ऐसी चीज़ों से। तो आप एक कमेंट करके ज़रूर बताना Kale channe के बारे में भी और टी शर्ट के बारे में कि आपका, आप ऐसी चीज़ों को देख के क्या फील करते हैं। तो फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। Kale channe की पहले न्यूट्रिशन वैल्यू के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों 100 ग्राम Kale channe में आपको 20 ग्राम के करीब protine मिल जाता है और 60 से 65 ग्राम आपको कार्बोहाइड्रेट मिल जाता है और 12 ग्राम जो सबसे अच्छी चीज़ है इसकी, वो आपको डाइटरी फाइबर 12 ग्राम 100 ग्राम में आपको डाइटरी फाइबर मिल जाते हैं, 5 से 6 ग्राम आपको फैट मिल जाता है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं Kale channe के बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों पहला बेनिफिट इसका ये है कि ये आपको आपके घर के आसपास की किसी भी शॉप पे ईजिली मिल जाएगा। दूसरा बेनिफिट आपका ये है दोस्तों कि इसका जो protine कंटेंट है, जो इसकी अदर न्यूट्रिशन वैल्यू है, उसके हिसाब से जो इस पे हम पैसे खर्च करते हैं वो पैसे काफ़ी कम लगते हैं, तो काफ़ी बजट फ्रेंडली है। तीसरी चीज़ दोस्तों, ये एक होल फूड है, इसमें आपको protein, carb, fat, fibre, minerals और विटामिन सब कुछ इसमें आपको मिल जाएगा। चौथी चीज़ दोस्तों आपको मैं बता दूं, यहाँ पे अब अगर आप फैट लॉस करना चाह रहे हो तो इसमें बहुत लो कैलोरीज होती है, तो फैट लॉस डाइट में इसको ज़रूर ऐड करें। लो कैलोरीज होती है पर आपको काफ़ी लंबे समय तक ये भरा हुआ फील कराता है, क्योंकि इसमें कॉम्प्लेक्स कार्ब होता है और कॉम्प्लेक्स कार्ब क्या करता है, स्लो स्लो डाइजेस्ट होता है, तो आपको काफ़ी लंबे समय तक भूख नहीं लगने देता। दोस्तों इसका जो स्लो डाइजेस्टिंग वाली सीन है, जो स्लो डाइजेस्टिंग फाइबर की वजह से स्लो डाइजेशन है, कॉम्प्लेक्स कार्ब है, तो ये आपका ब्लड शुगर लेवल भी एकदम से रेज नहीं करता है, कोलेस्ट्रॉल को भी डाउन रखने में हेल्प करता है और ब्लड शुगर लेवल को भी डाउन रखता है। तो डायबिटीज़ वाले लोग भी इसको कंज्यूम कर सकते हैं। पांचवी चीज़ दोस्तों, इसमें डाइटरी फाइबर अच्छे खासे होते हैं, 100 ग्राम में 12 ग्राम डाइटरी फाइबर होते हैं जो आपके डाइजेशन को भी इम्प्रूव करते हैं।
तो दोस्तों Kale channe का लास्ट और सबसे बेस्ट बेनिफिट ये है कि इसमें आपको काफ़ी सारे विटामिन और मिनरल्स मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे आयरन मिल जाता है, विटामिन बी सिक्स मिल जाता है, मैग्नीज मिल जाता है और फास्फोरस मिल जाता है, काफ़ी सारे हैं इसमें। तो आयरन दोस्तों सबसे ज़रूरी है हमारे लिए। आपको पता है कि अगर आयरन की कमी किसी में हो जाती है उसको एनीमिया नाम का रोग हो जाता है जो बहुत मुश्किल होता है ठीक होना। अगर आप डेली कंज्यूम करते हैं Kale channe तो आपको एनीमिया होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। विटामिन बी सिक्स भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये थे Kale channe के कुछ रियल बेनिफिट्स। अगर मैं यहाँ पे दूसरे यूट्यूबर्स की तरह आपको अजीब चीज़ें बताता तो वो अजीब लगती है। अब आपको पता है कि हाँ ये चीज़ें रियल है। अगर आपको मैं बताऊँ कि Kale channe खा के बहुत तगड़ी बॉडी बन जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि Kale channe सौ रुपये किलो है। अगर Kale channe से इतनी तगड़ी बॉडी बन जाती, Kale channe भाई हम घोड़ों को डालते हैं, ठीक है। हाँ अच्छा है डाइट आप रिप्लेस कर सकते हो, कोई भी वेज बॉडी बिल्डर या नॉन वेज बॉडी बिल्डर है उसको एक मील खाने चने अपने रखने चाहिए, क्योंकि इसमें फाइबर भी है, प्रोटीन भी है, कार्ब है, काफ़ी सारे दूसरी चीज़ें खाने से अच्छा है, मील में ऐड करने से अच्छा है एक मील इसका आप ऐड कर सकते हो, क्योंकि ये काफ़ी सारी चीज़ें एक मील में आपको दे देगा, मिनरल्स भी दे देगा, फाइबर भी दे देगा, कार्ब भी मिल जाएगा और प्रोटीन भी दे देगा और पैसे भी आपके बच जाएंगे। तो इसलिए इसको अपनी डाइट में ऐड करना ज़रूरी है। इसलिए ऐड करना ज़रूरी नहीं है कि भाई इससे आप इसे कंज्यूम कर करके लोग थंबनेल लगा देते हैं कि भाई बहुत तगड़ी बॉडी बन जाएगी Kale channe खाओ। Kale channe सौ रुपये किलो है, अगर Kale channe खा गई बॉडी बनती है तो हर दुकानदार हर आदमी इतने दिन से खा रहा है, वो हर तगड़ा बॉडी बिल्डर पावर लिफ्टर क्या पता क्या होता। हाँ बट बहुत अच्छा फूड है। और बस थोड़ा सा इसका एक है कि कभी-कभी लोग इसको गलत तरीके से खा लेते हैं और कुछ लोगों को ये डाइजेशन में इशू हो जाता है, डाइजेशन नहीं भी कर पाते हैं, जिन थोड़े से वीक होते हैं डाइजेशन सिस्टम, तो उनको गैस वगैरह का प्रॉब्लम हो जाती है वो। तो वो चीज़ आप देख सकते हो कि आपको ये शूट कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो अगली वीडियो में दोस्तों आपको बताऊंगा कि इस Kale channe को आप कैसे कैसे खा सकते हैं, कब खा सकते हैं, कब इसके बेस्ट बेनिफिट मिलेंगे। तो अगली वीडियो देखने के लिए अपने भाई को सब्सक्राइब कर लो, लाल बटन को दबा लो और बेल आइकन भी दबा लो। और अगर कोई क्वेश्चन है इसके बाद भी तो Bullfitnessofficial सेम नाम से इंस्टाग्राम अकाउंट है, वहाँ पे आप अपने भाई को मैसेज कर सकते हो। थोड़ा सपोर्ट दिखाओ, भाई का मोटिवेशन बढ़ेगा। और, और कोई किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए रियल फैक्ट के ऊपर, बाकी यूट्यूबर्स की तरह मैं वो गूगल से पढ़ के उसके बेनिफिट्स आपको यहाँ नहीं सुना पाऊंगा। जो मैं चीज़ एक्सपीरियंस करता हूँ, आपको मैं खुद Kale channe कंज्यूम करता हूँ, मैं किस तरह से कंज्यूम करता हूँ, कब कंज्यूम करता हूँ, कैसा मुझे फील होता है, वही चीज़ मैं आपको बताऊँगा। तो अगली वीडियो इसी टॉपिक पर मैं रखने वाला हूँ कि कैसे कब आपको बेस्ट बेनिफिट मिलेंगे Kale channe खाने के। तो अपने भाई को तब तक ऐसे ही प्यार करते रहो, सब्सक्राइब करते रहो और शेयर कर दिया करो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने पांच दोस्तों को कम से कम शेयर कर दिया करो। लव you, जय हिंद, जय भारत।